नमस्ते दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। ग्लोबल फैक्टर को रीड करके इंडियन मार्केट का किस तरीके से एनालिसिस करना है, ये सभी बातें इस वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे। अमेरिका में जो इलेक्शन के रिजल्ट आने वाले हैं, वहाँ पर हम लोगों को क्लियर कट दिखाई दे रहा है कि ट्रंप की जीत हो सकती है और उसकी वजह से अपना इंडियन मार्केट में भी एक बॉटम फॉर्मेशन का दौर चालू हो सकता है। ट्रंप की जीत की वजह से ग्लोबल मार्केट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, स्टेप बाय स्टेप इसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले थोड़ा अपना डेली चार्ट का एनालिसिस कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो हम लोगों को एक प्राइस एक्शन में ट्रेंड चेंज का पैटर्न बनता हुआ दिखाई दिया था हेड एंड शोल्डर का, और उसके बाद जो गिरावट हम लोगों को देखने को मिल चुकी थी वो एक बॉटम की तरफ आ चुकी है। कल के दिन मार्केट ने एक अपसाइड का कैंडल बनाया हुआ था, लेकिन वहां पर एफआईआई की तरफ से दोबारा बिकवाली देखने को मिल चुकी है और आज के दिन के एफआईआई के फिगर अभी तक आए नहीं है वीडियो बनाने समय तक। अगर एफआईआई की तरफ से बाइंग होना स्टार्ट हो जाता है और मार्केट जो है वो 24,500 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो जो भी हम लोगों को न्यूज़ में दिखाई दे रहा है उसका इम्पैक्ट हम लोगों को देखने को मिल सकता है। अभी न्यूज़ में क्या है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। मैंने आपको कल के वीडियो में बताए हुए थे कि आने वाले समय में मार्केट के लिए दो दो जो है वो ट्रिगर की तरह काम करेंगे। पहला जो है वो यूएस मार्केट में इलेक्शन के रिजल्ट जो आएंगे और दूसरा जो है वो फेडरल रिजर्व का जो पॉलिसी आएगा वो फेडरल रिजर्व के पॉलिसी की वजह से मार्केट को ट्रिगर मिल जाएगा। और हम लोग जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट की करीब है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट में अगर यहाँ पर ट्रंप की जीत हो जाती है कमला हैरिस के अगेंस्ट तो वो ग्लोबल मार्केट के लिए पॉजिटिव माना जाएगा। अगर आज के दिन का डाउ जोन्स का मोमेंटम देखते हो तो ऑलमोस्ट ग्यारह सौ पॉइंट मार्केट अप चल रहा है डाउ जोन्स, तो ये इसकी वजह से हम लोगों को यूरोप मार्केट में और इंडियन मार्केट में भी तेज़ी बनती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन इसके थोड़े से इनसाइड खबर आपको समझनी पड़ेगी कि ये ग्लोबल मार्केट में पॉजिटिव किस तरीके से है। सबसे पहले ट्रंप का जो रणनीति रहेगा अगले चार सालों के लिए उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो ये जो है उनका एंटी चाइना पॉलिसी रहेगा और अगर एंटी चाइना पॉलिसी आ जाता है तो उसका इनडायरेक्ट इफेक्ट जो है वो इनडायरेक्ट इफेक्ट इंडिया को मिलने वाला है। यह सबसे पहले पॉजिटिव बात अपने मार्केट के लिए हो गई। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग क्या है, अगर वहाँ पर ट्रंप का इलेक्शन जीत जाना है तो वो जो है वो इंटरेस्ट रेट में हम लोगों को जल्दी और ज़्यादा कटौती देखने को मिलेगी। अगर वहाँ पर जल्दी इंटरेस्ट रेट में कटौती हो जाती है तो वहाँ से पैसा जो है वो इमर्जिंग मार्केट में आ जाएगा और इमर्जिंग मार्केट में फ़िलहाल के लिए एफआईआई के पास दो ऑप्शन है, पहला है इंडिया का अच्छा ऑप्शन और दूसरा जो है चाइना का। लेकिन चाइना के अगेंस्ट ट्रंप की जो पॉलिसी रहेगी वो थोड़ी सी एंटी चाइना पॉलिसी रहेगी, तो वो प्रेफरेबली इंडिया में एफआईआई दोबारा आने की उम्मीद यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे रही है। अगर यहाँ पर दोबारा एफआईआई की एंट्री हो जाती है तो हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप इस डाउन साइड के मोमेंटम को देखते हो तो इस डाउन साइड के मोमेंटम में हम लोगों को ऑलमोस्ट एक लाख करोड़ की एफआईआई की तरफ से बिकवाली देखने को मिल चुकी है। अगर उसमें से 50% भी एफआईआई वापस आ जाते हैं तो ये जो ऑल टाइम हाई हमने बनाया हुआ है इस ऑल टाइम हाई को मार्केट ब्रेक करके ऊपर जा सकता है आने वाले कुछ समय में। लेकिन यहाँ पर एफआईआई का आना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर एफआईआई नहीं आते हैं तो फिर मार्केट यहाँ पर दोबारा प्राइस एक्शन बना के अपना डाउन साइड का मोमेंटम कंटिन्यू रख सकता है। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ट्रंप के आने की वजह से रशिया और यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा था वो युद्ध रुकने की आशंका है। अगर युद्ध रुक जाता है तो क्रूड ऑयल के दामों पर उसका इम्पैक्ट हो जाएगा और कमोडिटी के दाम भी है, वो कमोडिटी के दाम भी थोड़े से कम हो जाएंगे और उसकी वजह से महंगाई जो है वो महंगाई सब मतलब ऑलमोस्ट इमर्जिंग कंट्रीज़ में भी कंट्रोल पर आ जाएगी। ये अपने मार्केट के लिए भी अच्छा एक संकेत रहेगा जो ओवरऑल ग्लोबल मार्केट को और अपने इंडियन मार्केट को ऊपर लेके जाने की कोशिश करेगा। अभी एफ आई आई भारत में लौटने की कोशिश करेंगे या नहीं करेंगे ये डिपेंड रहता है कि यहाँ पर किस तरीके का मोमेंटम हो जाता है। अभी price action point of view से समझने की कोशिश करते हैं तो अगर आप देखोगे तो मार्केट ने यहाँ पर बहुत स्ट्रगल किया हुआ था 24,500 के लेवल को तोड़ने के लिए। आज के दिन भी अगर आप देखोगे तो मार्केट ने उस लेवल को टच किया हुआ है, लेकिन उसके ऊपर मार्केट क्लोज नहीं दे रहा है। हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि जो यहाँ पर बॉटम फॉर्मेशन हो चुका है दोबारा मार्केट इस लेवल के नीचे ना आए और ऊपर की साइड में कल के दिन जो है वो मार्केट अगर 24,500 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो वो हमारे लिए एक अच्छी बात रहेगी और 24,500 के ऊपर मार्केट में शॉर्ट कवरिंग का एक रैली भी हम लोगों को देखने को मिल सकता है और ये जो अपसाइड का मोमेंटम है ये हाई प्रोबेबिलिस्टिक रहेगा। अभी कल के दिन का एक इंपॉर्टेंट पॉइंट को आप समझ लीजिए। आज रात डाउ जोन्स में एक अच्छा खासा मोमेंटम हो जाएगा, इसकी वजह से हम लोगों को कल के दिन गैप ओपनिंग एक्सपेक्टेड है और कल के दिन हमारा एक्सपायरी भी है, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। अगर कल के दिन हम लोग 24,500 के बहुत ऊपर खुल जाते हैं तो एक्सपायरी की वजह से फिर हम लोगों को एक रेंज बाउंड सेशन यहाँ पर देखने को मिल मिल जाएगा। ये जो रेंज बाउंड सेशन है इसके पीछे का रीज़न मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि बड़ा गैप अप ओपनिंग हो जाएगा तो उसकी वजह से शॉर्ट कवरिंग वाले तुरंत निकलना स्टार्ट कर देंगे और फिर उसकी वजह से मार्केट दोबारा रेंज बाउंड हो जाएगा, तो डे ट्रेडर को ज़्यादा कुछ मौका नहीं मिलेगा। अगर मार्केट फ्लैट खुलता है और फ्लैट खुलने के बाद 24,500 के लेवल को ब्रेक कर देता है तो ये फिर हमारे लिए बहुत बड़ा ट्रिगर रहेगा, तो अपसाइड का एक अच्छा अपॉर्चुनिटी हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। अगर आप नीचे की तरफ से देखते हो तो ऑलमोस्ट 23,900 से लेकर 24,500 तक का मतलब 600 पॉइंट का वन साइडेड मोमेंटम हम लोगों ने दिखा दिया है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक फंडामेंटल न्यूज़ जो है उसकी न्यूज़ की वजह से मार्केट अपसाइड का मोमेंटम दिखा सकता है। अदरवाइज अगर न्यूज़ नहीं रहता, प्योरली प्राइस एक्शन को हम लोग फॉलो करते तो मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड जाने की आशंका है, लेकिन न्यूज़ की वजह से हम लोग बोल सकते हैं कि मार्केट जो है मार्केट अपसाइड का मोमेंटम दिखा सकता है। अगर कल गैप खुलने के बाद मार्केट रेंज बाउंड हो जाता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ट्रिगर के ऊपर हम लोगों को फोकस करना पड़ेगा, दैट इज़ फेडरल रिजर्व का पॉलिसी। तो कल के दिन जो है वो फेडरल रिजर्व का जो पॉलिसी आ जाएगा वो पॉलिसी अपना मार्केट क्लोज हो जाने के बाद आ जाएगा, मतलब फिर अपने मार्केट को रेंज बाउंड जाने के लिए और एक रीज़न मिलेगा कि ये फेडरल रिजर्व के वजह से जो है वो एफ आई आई रुके हुए हैं, उनकी तरफ से बड़े बाइंग के डेटा नहीं आ रहे हैं, तो ये हमारे लिए एक वेटिंग वाला माहौल बन जाएगा। सेकंड इंपॉर्टेंट जो है वो कल के दिन हम लोगों को यूके में मतलब बैंक ऑफ इंग्लैंड का जो पॉलिसी है वो बैंक ऑफ इंग्लैंड का पॉलिसी भी आते हुए दिखाई देगा।
अगर साढ़े बारह बजे तक मार्केट रेंज बाउंड रहता है और उसके बाद वहाँ पर अगर ट्रिगर मिल जाता है बैंक ऑफ इंग्लैंड की पॉलिसी की वजह से, तो फिर एक बड़ा एक्सपायरी स्पेशल जैकपॉट ट्रेड आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही ये अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जाएगा मैं अपने फ्री वाले Telegram Channel में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। अभी मार्केट में पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर जाते हैं तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन को हमें ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग के साथ समझना पड़ेगा। ये जो प्राइस एक्शन है, इस प्राइस एक्शन के पीछे के लॉजिक को पहले आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। मार्केट में अगर आप देखोगे तो पिछले दो दिनों से कंटिन्यूसली हम लोगों को अपसाइड का मोमेंटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है और जो एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस वाला लेवल है, इस रेजिस्टेंस वाले लेवल के करीब ही मार्केट लड़खड़ाता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्केट को अगर डाउन साइड का मोमेंटम क्रिएट करना है तो ये जो चौबीस हज़ार चार सौ का जो ले चार सौ चालीस का जो लेवल है, इस चौबीस हज़ार चार सौ चालीस के लेवल के नीचे अगर मार्केट आ जाता है तो हल्का सा डाउन साइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। लेकिन इसकी आशंका थोड़ी कम है क्योंकि ग्लोबल फैक्टर बहुत ही पॉजिटिव है, न्यूज़ इवेंट की वजह से अपसाइड का मोमेंटम का इंडिकेशन मिल रहा है। यहाँ पे जितना ज़्यादा मार्केट टाइम पास करेगा उतना हमारे लिए बेटर रहेगा। और फिर अगर इवेंट के बाद ये यहाँ पर अपसाइड का मोमेंटम होता है तो अपसाइड का प्रोबेबिलिटी चौबीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके लिए बैंक ऑफ इंग्लैंड का जो पॉलिसी है वो ट्रिगर की तरह काम कर सकता है। अगर बैंक ऑफ इंग्लैंड की तरफ से हम लोगों को कोई भी बड़ा ट्रिगर नहीं मिल जाता तो कल के दिन आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगा, फिर मार्केट रेंज बाउंड सिनेरियो में जाएगा। अभी आज के दिन का एफ आई का डेटा कैसा है इसके ऊपर डिपेंड रहेगा कि कल डाउन साइड का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है या नहीं मिल सकता। एफ आई की तरफ से अगर फिर भी बिकवाली देखने को मिल जाती है तो फिर हम लोगों को डाउन साइड के मोमेंटम का प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगा। उस केस में जैसे ही मार्केट चौबीस हज़ार चार सौ चालीस के नीचे आ जाएगा, डाउन साइड का प्रोबेबिलिटी वापस बढ़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन इसके अलग सिनेरियो हम लोगों को अभी bank nifty में देखने को मिल रहा है। bank nifty में मैंने आपको क्लियर कट बताया हुआ था कि bank nifty बहुत ही वोलाटाइल और एक रेंज बाउंड सिनेरियो में फंसा हुआ है। जब तक इस रेंज बाउंड सिनेरियो को मार्केट निकलता नहीं है और बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर आता नहीं है तब तक क्लियर डायरेक्शन नहीं मिलेगा। अगर इस लेवल को ब्रेक करके बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर निकल के आता है तो एक स्ट्रॉन्ग अपसाइड का मोमेंटम हो सकता है। ये मार्केट गैप फिल करके ऊपर की साइड में चला जा सकता है और ये मोमेंटम भी बहुत स्ट्रॉन्ग हो सकता है। जिस तरीके के पोजीशन यहाँ पर बन चुके हैं और लोग फंस चुके हैं वो हम लोगों के लिए एक बड़ा ट्रिगर की तरह काम करेगा। यहाँ पर ट्रैप हुए जितने भी लोग होंगे जल्दी से जल्दी मार्केट के निकलने की कोशिश करेंगे। हम लोगों को जो गिरावट का माहौल देखने को मिल चुका था, यहाँ पर एफ आई की तरफ से तो हम लोगों को तेज बिकवाली देखने को मिल चुकी थी, लेकिन डी I ने सहारा देकर मार्केट को रोका हुआ है। अगर दोबारा एफ आई मार्केट में इंटर हो जाते हैं, उनका एंट्री बहुत ही पॉजिटिव रहेगा क्योंकि ऑलरेडी जो है वो डी I I हमारे लिए पॉजिटिव सेंटीमेंट में काम कर रहे हैं। एफ आई की एंट्री से भी वहाँ पर पॉजिटिव सेंटीमेंट क्रिएट हो जाता है, तो एच एन आई और जो रिटेल ट्रेडर है उनको बाईपास करके मार्केट जो है वो ऊपर की साइड का दौर लगा सकता है। लेकिन इसके लिए हम लोगों को एक सबसे इंपॉर्टेंट बात एफ आई का एंट्री मार्केट में होना चाहिए। जो फंडामेंटल न्यूज़ अभी निकल करके आ रही है वो तो इंडिकेशन दे रही है कि यहाँ पर माहौल थोड़ा ब-, ब-, अच्छा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कल के दिन LIVE MARKET में अपॉर्चुनिटी मिलेगा तो मैं अपने Telegram Channel में आपको अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है।
अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि 15 मिनट चार्ट के ऊपर bank nifty हम लोगों को कौन से लेवल इंडिकेट कर रहा है, पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। आज के दिन मार्केट ने बहुत ही बढ़िया रिदम दिखाया हुआ है। जो रेंज बाउंड सिनेरियो में आज के दिन ट्रेडर लोगों का पैसा गया रहेगा उनको एक रिकवरी का अच्छा अपॉर्चुनिटी कल के दिन देखने को मिल सकता है। इसके पीछे का रीजन है जो प्राइस एक्शन का पैटर्न यहाँ पर बन चुका है वो आपको सब बातें क्लियर कर देगा। हम लोग जब भी प्राइस एक्शन को फॉलो करते हैं हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट बात रहती है कि जब भी मार्केट में बड़ा पैटर्न बनता है तो वो बड़े पैटर्न में हमेशा स्ट्राइक रेट जो रहता है वो अच्छा रहता है। यहाँ पर आप लोगों को दो पॉइंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। पहला, यहाँ पर जो पैटर्न बन चुका है ये फ्लैग विद द पोल का पैटर्न बन चुका है। ये फ्लैग विद द पोल का जो पैटर्न है उसके साथ साथ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बावन हज़ार पाँच सौ का जो लेवल है वो बावन हज़ार पाँच सौ का लेवल जब तक मार्केट में ब्रेक नहीं हो जाता तब तक शॉर्ट कवरिंग का रैली ट्रिगर नहीं हो जाएगा। और इस बावन हज़ार पाँच सौ को जैसे ही मार्केट निकालेगा अपसाइड का एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इसके पीछे का पहला रीजन है हम लोगों को चार्ट पैटर्न मिल चुका है और चार्ट पैटर्न के मिलने के साथ साथ यहाँ पर हम लोगों को एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन भी देखने को मिल चुका है। ये कंसोलिडेशन में ओपन इंटरेस्ट का डेटा भी बढ़िया बन चुका है। और थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, जो बावन हज़ार पाँच सौ के ऊपर कॉल राइटर बैठे हुए हैं वो एक होप के साथ बैठे हुए हैं। जैसे ही मार्केट इस लेवल के साथ निकलना स्टार्ट हो जाएगा तो वो कॉल राइटर आसानी से ट्रैप हो जाएंगे और शॉर्ट कवरिंग का एक बड़ा रैली हम लोगों को यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ये सभी पॉजिटिव क्यूज को रखते मद्देनजर रखते हुए ये अपॉर्चुनिटी हाई प्रोबेबिलिस्टिक हो सकता है क्या, तो यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली ये सबसे हाई प्रोबेबिलिस्टिक अपॉर्चुनिटी रहेगा। रही डाउन साइड की अपॉर्चुनिटी, तो डाउन साइड की अपॉर्चुनिटी थोड़ा सा यहाँ पर प्रोबेबिलिटी कम है तो टाइम बीइंग इसको इग्नोर कर दीजिए। कल के दिन यही अपॉर्चुनिटी मिला तो आपको लिए बेटर रहेगा। अगर कल के दिन मार्केट डायरेक्टली गैप के साथ खुल जाता है तो उस केस में हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, जब मार्केट बावन हज़ार पाँच सौ से एक रिवर्सल सिग्नल दे देगा तो वो एकदम अपॉर्चुनिटी की तरह हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you so much.